प्रश्न एक, खाली स्थानों को भरें। तो क में है साठ सेकंड बराबर, तो प्रश्न एक क साठ सेकंड बराबर, तो साठ सेकंड बराबर कितना मिनट होता है? तो साठ सेकंड बराबर एक मिनट, तो यहाँ पे एक भरेंगे, यानी एक मिनट में साठ सेकंड होता है। ख साठ मिनट, साठ मिनट बराबर कितना घंटा होता है? तो एक घंटा, तो यहाँ पे क्या भरेंगे? एक, यानी एक घंटा में साठ मिनट होता है, तो साठ मिनट बराबर एक घंटा। ग तीन सौ मिनट, तीन सौ मिनट बराबर, तो तीन सौ मिनट बराबर, तो तीन सौ मिनट बराबर कितना घंटा होता है? तो एक घंटा में साठ मिनट, यानी साठ मिनट बराबर एक घंटा, तो तीन सौ मिनट, देखिए साठ पचे तीन सौ, साठ पचे कितना होता है? तीन सौ, यानी पाँच घंटा होगा। तीन सौ मिनट बराबर पाँच घंटा, तो साठ से अगर भाग देंगे तीन सौ को, तो तीन सौ मिनट में कितना घंटा होगा? तो साठ से भाग देंगे तो देखिए साठ पचे तीन सौ, यानी कितना घंटा आएगा? पाँच घंटा। तो साठ से भाग देंगे क्योंकि एक घंटा में साठ मिनट होता है और तीन सौ मिनट बराबर पूछ रहा है कितना घंटा, तो साठ से तीन सौ में भाग देंगे तो कितना आ गया? पाँच। तो तीन सौ मिनट बराबर पाँच घंटा। घ एक सौ अस्सी सेकंड, एक सौ अस्सी सेकंड बराबर कितना मिनट? तो एक मिनट में साठ सेकंड होता है, तो देखिए साठ से एक सौ अस्सी को भाग दे देंगे क्योंकि एक सौ अस्सी सेकंड बराबर कितना मिनट पूछ रहा है, तो एक मिनट में साठ सेकंड होता है, तो एक सौ अस्सी सेकंड को साठ से भाग देंगे तभी पता चलेगा कितना मिनट होगा एक सौ अस्सी सेकंड में। तो साठ तिया छः तिया अठारह, साठ तिया एक सौ अस्सी, यानी तीन मिनट। तो यहाँ पे लिखेंगे तीन, तो 180 सेकंड बराबर तीन मिनट। अड़ा सुबह के आठ बजे को आठ बजे, सुबह के आठ बजे को आठ बजे खाली स्थान, सुबह के आठ बजे को आठ बजे क्या कहते हैं? पूर्वाह्न। तो यहाँ पे भर देंगे पूर्वाह्न। तो सुबह के आठ बजे को क्या कहते हैं? आठ बजे पूर्वाह्न। तो रात के बारह बजे से दिन के बारह बजे तक पूर्वाह्न कहते हैं और दिन के बारह बजे से रात के बारह बजे तक को अपराह्न कहते हैं। ठीक है, तो सुबह के आठ बजे को क्या कहेंगे? आठ बजे पूर्वाह्न। छः शाम के सात बजे, शाम के सात बजे को सात बजे, तो शाम के सात बजे को सात बजे क्या कहते हैं? अपराह्न। शाम के सात बजे को सात बजे अपराह्न कहते हैं। छः चौबीस घंटे वाली घड़ी में, चौबीस घंटे वाली घड़ी में दो तीस अपराह्न को, दो तीस अपराह्न को तो 24 घंटे वाली घड़ी में दो तीस अपराह्न यानी दोपहर बारह बजे के बाद, ठीक है, तो दो तीस अपराह्न। तो जब देखिए बारह बजे के बाद को अपराह्न कहते हैं, यानी दिन में बारह बजे दिन से लेकर बारह बजे रात तक को अपराह्न। तो दो तीस यानी बारह बजे के बाद जब अपराह्न होता है तो तेरह यानी एक बजता है तो तेरह, दो बजता है तो चौदह, यानी चौबीस घंटे वाली घड़ी में तो अपराह्न है, इसलिए यहाँ पे चौदह बजकर तीस होगा, क्योंकि बारह दो चौदह, बारह के बाद तेरह, तेरह के बाद चौदह, तो लिखेंगे चौदह तीस। तो चौबीस घंटे वाली घड़ी में दो तीस अपराह्न को चौदह तीस लिखते हैं। ज चौबीस घंटे वाली घड़ी में आठ बीस, चौबीस घंटे वाले घड़ी में आठ बीस पूर्वाह्न को चौबीस घंटे वाली घड़ी में आठ बीस पूर्वाह्न को क्या लिखते हैं? तो देखिए पूर्वाह्न यानी सुबह का समय है, तो रात के बारह बजे से दिन के बारह बजे तक का समय को पूर्वाह्न कहते हैं। तो ये सुबह का समय है, तो ये आठ बीस है, तो बस आठ बीस ही लिख देंगे। तो शून्य आठ बीस, तो चौबीस घंटे वाली घड़ी में आठ बीस पूर्वाह्न को यानी सुबह के समय को क्या लिखते हैं? आठ बीस, ठीक है। तो अपराह्न में इस तरह से होगा, बारह बजे के बाद तेरह, तेरह के बाद चौदह, इस तरह से बजते जाएगा। तीन बजेगा तो पंद्रह, चार बजेगा तो सोलह। झ लीप ईयर अधिवर्ष, जिसको कि अधिवर्ष कहते हैं, अधिवर्ष में फरवरी खाली स्थान दिन का, तो लीप ईयर, तो लीप ईयर, तो लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन होता है और हर चार साल के बाद लीप ईयर आता है, ठीक है, यानी चार चार साल पे लीप ईयर आता है। जैसे दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस लीप ईयर था, उसके बाद दो हज़ार चौबीस लीप ईयर होगा, उसके बाद दो हज़ार अट्ठाईस, ठीक है, उसके बाद दो हज़ार बत्तीस, इस तरह से लीप ईयर आता है हर चार साल पे। तो दो हज़ार बीस चार से कट जाता है, इसीलिए देखिए जो भी साल चार से कट जाएगा वही लीप ईयर होगा। जैसे दो हज़ार बीस चार से विभाजित हो जाता है दो हज़ार चौबीस, तो लीप ईयर में कितना दिन होता है, तीन सौ छियासठ, यानी एक दिन बढ़ जाता है, ऐसे तीन सौ पैंसठ दिन होता है, ठीक है। तो फरवरी में कितना दिन होता है, उनतीस, यानी एक दिन बढ़ जाएगा फरवरी लीप ईयर में। जब भी लीप ईयर आएगा चार चार साल के बाद तो फरवरी उनतीस दिन का होगा, ऐसे अट्ठाईस दिन का होता है। तो लीप ईयर अधिवर्ष में फरवरी उनतीस दिन का होता है।